ओम गण गणपतये नमहा स्री गुरुदे वदत्त नमस्कर मित्रू प्रोफिट सीक्स शीक्स चैनल में आपका स्वागत है कैसे हो आप आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे इस कलियों के कॉम्पिटिटिव याने किसपरधात्मक काल में हर कोई अपने प्रतिसपरधी को किसी भी तरीके से पीछे छोड़कर आगे बढ़ना चाता है इसी वजह से भहुत सारे निर्दोश या निश्पाप लोग शत्रू या नोकरी धंदे में या वेवसाई में अपने दुष्ट सहयोगें के वजह से कष्ट सहन कर रहे है कई बार ऐसा कष्ट इर्शावादी रिष्टेदार और पडोसियां के कारण भी होता है इसी वजह से आज इस वीडियो में मैंने एक ऐसे सरल और आसान लेकिन अत्यंत असरदार बिना मंत्र, यंत्र या पुझा विधी के उपाई के बारे में बताया है जिसका प्रयोग करने से यह कष्ट और परेशानी तुरंट बंध हो जाती है अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत बुलिए और तुरंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर प्लिक करें इस उपाय को किसी भी दिन किया जा सकता है और यह उपाय इनर्जी ट्रांसफर के सिधान पर काम करता है यारि कि साधक अपने मन के नकारात्मक उर्जा को उस परेशान व्यक्ति के पास बेचता है और अगर साधक इस उपाय को तीवरता और द्वेश के साथ करेगा तो उसके मन में से निकलने वाली उर्जा, दुश्मन या तकनिफ देने वाले व्यक्ति के आभा को भेद कर उसकी पीडा हमेशा के दिये खतम कर सकता है इसलिए इस उपाय को तीवरता द्वेश और आत्म विश्वास के साथ करना ज़रूरी है साधक इस उपाय को किसी भी दिन कर सकता है उसे एक सफिद कपड़ा देना है और उस कपड़े पर काजल से अपने तरजनी उंगली यानिकी पहली उंगली जिसे इंडेक्स फिंगर भी कहते है उसे से शत्रू का नाम लिखना है और फिर उस शत्रू के नाम में जितने अक्षर है उतनी बार उस कपड़े पर द्वेश के साथ ठुकना है और फिर जमीन पर रखकर जोर से कपड़े पर लाथ मारनी है उधारन की तौर पर अगर शत्रु का नाम सुनील है तो उस शब्द में तीन अक्षर है इसलिए आपको उस नाम पर तीन बार थुकना है और तीन बार लाथ मारनी है इसके बाद आप उस कपड़े को किसी भी गंदी चगह पर फेक सकते हो जैसे कि गटर या कुड़ा डालने की जगह पर अगर आपको अमारा चनल पसंद आ गया हो तो कुरुपया सब्सक्राइब करना मत भुलिए प्रभू सबका कल्यान करेंगे